इतिहासकार विलियम इरबिन के अनुसार सन 1714 में साधों को हरियाणा से बुलाकर फर्रुखाबाद शहर में बसाया गया था। साध समाज के लोगों ने यहाँ कपड़ों की छपाई का काम शुरू किया। पहले आलू के ब्लॉक से छपाई की, बाद में लकड़ी के ब्लॉक और फिर प्रिंटिंग मशीनों से काम होने लगा। काटन के कपड़ों पर लघु हस्त प्रिंट ट्री आफ लाइफ छापना शुरू कर दिया। ट्री आफ लाईफ प्रिंट ने फर्रुखाबाद के छपाई लघु उद्योग को विश्व पटल पर खड़ा कर दिया। क्या आप जानते कि ये सब कैसे संभव हुआ? असल में 1924 में फर्रुखाबादी सतनामी साध सुमेरचंद सिंदूरचंद की फ्रांस में दुकानें व बंगले हुआ करते थे। साध सुमेरचंद सिंदूरचंद वहां अपने परंपरागत सफेद वस्त्र और सफेद टोपी पगिया में ही रहते थे। वहां के स्थानीय निवासी और प्रशासन उनको बहुत सम्मान देते थे। शासन ने अपनी तरफ से साधों की सेवा में दो पुलिस अधिकारियों को लगा रखा था। इन साधों ने वहां के एक कलाकार की ट्री ऑफ लाइफ नामक पेंटिंग को खरीदा और उसे फर्रुखाबाद लाकर हूबहू पर्दों पर उतार दिया। कॉटन कपड़े का यह पर्दा शाही पर्दे के समान विख्यात हो गया, जिसकी मांग दुनिया भर में हो गई। इस दुर्लभ छपे हुए पर्दे की फर्रुखाबाद के साधों के पास मोनोपोली थी। इसकी प्रसिद्धि भारत व यूरोप में इस कदर फैल गई कि रानी विक्टोरिया की जन्मदिन की पार्टी में साध सुमेरचंद सिंदूरचंद को निमंत्रण भेजा गया। साध सुमेरचंद सिंदूरचंद जन्मदिन की पार्टी में इसलिए जाने को तैयार नहीं हुए क्योंकि उस पार्टी में सूट बूट में जाना होगा। वहां साधों को अपना लिबास पहनने की इजाजत नहीं होगी। उन्हें डर था कि सभी मेहमान रानी को झुककर सलाम करेंगे और शराब के साथ ही नॉनवेज भी खाएंगे। इस पार्टी में जिन लोगों को निमंत्रण मिला था वे सभी अपने आप को दुनिया का सबसे सौभाग्यशाली मानव मानुस पार्टी में पहुंच रहे थे। रानी विक्टोरिया को जब पता चला कि मेरे देश में ही अपने सिद्धांतों के मजबूत कोई साध भी है तो उन साधों को अपने महल में बुलाने के लिए अपने पॉलिटिकल एजेंट को विशेष संदेश के साथ भेजा कि वे साध जैसा कहेंगे वैसा ही होगा, लेकिन हमारा उनसे ये निवेदन है कि वे हमारे इस निमंत्रण को ठुकराए न। इतनी बात कबूल होने पर ही साध उनके महल में गए थे। दोनों साध सामाजिक शान के साथ पगिया पहन वन्हा गए। साधों ने न तो वहां झुककर किसी को सलाम किया, न ही उनका बाना पहना और न पानी पिया। इतना होने पर भी रानी विक्टोरिया ने उन साधों के आगमन पर आगे बढ़कर उनका हाथ चूमा। वहां मौजूद सभी देशी और विदेशी मेहमान आश्चर्यचकित साधों को देखते रह गए। Italy, France, Germany, Burma, Japan तथा भारत सहित अन्य अनेक देशों के राजे महाराजाओं ने उनके साथ अपनी एक फोटो खिंचवाने में अपने आप को सौभाग्यशाली माना। सतनामी साधों से समाज को सीखना चाहिए। हुनर का सही समय सही तरीके से इस्तेमाल किया जाए तो विश्व पटल पर स्थापित किया जा सकता है।